Hello everyone, welcome to my channel. कैसे हैं आप? मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। हैप्पी होली इन एडवांस। आज का मेरा ये जो ब्लॉग है वो Holi special डिश का है, जो लगभग इंडिया में सभी के घरों में बनता होगा होली के समय में। ये मैं Gujiya की तैयारी कर रही हूँ। मैंने मैदे को छान लिया है और उसमें देसी घी से मोवन कर रही हूँ। फ्रेंड्स, मोयन इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है। अगर मोयन नहीं रहेगा तो Gujiya हमारा खस्ता नहीं बनेगा। मैं घी में आटों को अच्छी तरीके से मल रही हूँ। मैं इसे तब तक मलूँगी जब तक ये एक मुट्ठी बांधने पर ये मुट्ठी का आकार ना ले ले। इससे पता चलता है कि हमारी मोयन परफेक्ट हुई है। फिर मैंने गुनगुना पानी लिया है, ज़्यादा गर्म पानी नहीं ली हूँ। गुनगुने पानी से मैं आटे को लगा लेती हूँ। छवि बड़े ध्यान से देख रही थी कि मम्मी होली आने वाली है, इसलिए आप Gujiya की तैयारी कर रही हैं, तो मैं उससे ही बात कर रही थी और आटा भी गूँथ रही थी। छवि इन सब कामों में बहुत इंटरेस्ट लेती है और बहुत ध्यान से देखती है कि मैं किस तरह से त्योहारों में स्पेशल मिठाइयाँ बनाती हूँ। वो बड़े ही ध्यान से देखती है। आटा गूँथ लिया है, अब मैं इसे रेस्ट होने के लिए रख देती हूँ। मैंने दूसरी तरफ सूजी को छान लिया है और कढ़ाई गर्म होने के लिए रख दी है। जब कढ़ाई हीट हो जाएगी तो मैं उसमें सूजी को भून लूँगी। कढ़ाई गर्म हो गई है, मैंने उसमें सूजी को डाल दिया है और इसे मैं भूनती रहूँगी। लगातार चलाकर इसे भुनना होता है और ये बहुत ज़्यादा लाल नहीं, हल्की सी लाल होगी, उतना देर तक मैं भूनूँगी इसे। बीच में छवि आकर देख रही थी कि मम्मी ये क्या कर रही हैं। और ये देखिए सूजी तैयार हो गई है। मैंने इसे ज़्यादा नहीं भुना है, ये हल्के हल्के लाल हुए हैं। अब मैं इसे निकाल लूँगी एक बड़े बर्तन में और फिर मैं ड्राई फ्रूट को देसी घी में भुनूँगी। ज़्यादा नहीं भुनना है इसे, हल्का ही भुनना है। आपको जो जो ड्राई फ्रूट पसंद है आप वो इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये खोआ है, इसे भी लाल होने तक भुनना रहता है। ये अभी कड़ा है पर मैं इसे जितना भुनूँगी उतना ही ये ढीला होता जाएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, ये कितना ढीला हो गया है और इसे लगातार चलाकर हमें भुनना होता है। लगातार चलाने से मेरे हाथ भी दर्द करने लगे थे। मैं थोड़ा रुक रुक करके इसे चला रही थी और ये लाल होने तक मैंने इसे भुना था। ये देखिए फ्रेंड्स, ये लाल हो गए हैं। अब मैंने इसमें सूजी और ड्राई फ्रूट डाल दिया है और इसे अच्छे से चलाऊंगी। फिर मैंने इसमें नारियल का बुरादा डाला है और इसे अच्छे से थोड़ा-थोड़ा डाल के ऐड करती रहूँगी। लास्ट में मैं इसमें चीनी ऐड करूँगी। ये मैंने चीनी ऐड की है इसमें और अब मैं इसे बड़े बर्तन में डाल के अच्छे से फैला दूंगी ताकि ये ठंडा हो जाए। फिर मैं इसे अपने हाथों से अच्छी तरीके से मिक्स कर लूँ। इस प्रोसेस को ध्यान से करिएगा। जो ये स्टफिंग है ये बहुत गर्म होती है। जब ये ठंडी हो जाए तब इन्हें हाथों से आप अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजिएगा। मैंने एक कटोरी में पानी और मैदे का घोल तैयार कर लिया है कुछ इस तरह। इससे मैं Gujiya के किनारों को चपका देती हूँ। मैंने एक बराबर लोइया काट लिया है और इसकी पूड़ियाँ बनाऊंगी कुछ इस तरह। फ्रेंड्स, आज मैं तीन डिज़ाइन की Gujiya बनाऊंगी। पहली डिज़ाइन के लिए मैंने लोई को कुछ इस तरह से बेल लिया है, लंबे में ज़्यादा कर लिया है, गोलाई नहीं दी है और उसके साइड्स को मैं कट कर लूँगी। इसे एक रेक्टेंगल का आकार दूँगी। बीच से हल्का कट करना है, पूरी तरीके से कट नहीं करना है। और बीच में एक चम्मच स्टफिंग रख के, बिल्कुल किनारे पे मत रखिएगा, थोड़ा बीच में जाके रखिएगा। और फिर इस मैदे के घोल से हमें इसे पैक कर देना है अच्छी तरीके से दबा करके कि कहीं से जब हम इसे फ्राई करें तो ये फटे ना। और साइड साइड पे कट लगा देना होगा, जो एक्स्ट्रा मैदा बाहर दिखेगा, ताकि हमारा ये Gujiya एक शेप का दिखे। बाकी बचे मैदे के पार्ट्स पर कट लगाना है एक साइज़ का, पतला मोटा नहीं, एक साइज़ का लगेगा तो ये ज़्यादा खूबसूरत दिखेगा। और फिर हमें मैदे का घोल लगाकर इसे चपका देना है, इसे उठाना है, मोड़ना है और इसे ऐसे चपका देना है, फिर उठाना है और इसे मोड़ना है, चपका देना है। ऐसे करके हम सारी पट्टियों को चपका देंगे। जब सारी पट्टियाँ चपक जाएंगी तो एक्स्ट्रा भाग को हम कट कर लेंगे। फिर इसे अच्छी तरीके से पैक कर देंगे, चपका देंगे। और ये फर्स्ट डिज़ाइन फ्रेंड्स देखिए Gujiya का कितना अच्छा लग रहा है ये। दूसरी डिज़ाइन के लिए मैंने एक सर्कल बेला है और बहुत ज़्यादा मोटा नहीं बेला है, पतला बेला है। और ये सभी घरों में बनती है, ये इजी सा डिज़ाइन है। फिर बीच में मैं स्टफिंग को भर देती हूँ अच्छी तरीके से, इसे मैं साइड साइड से दबा देती हूँ कि मैं जब मैदे का घोल लगाऊं तो ये मैदे में ना चपके। और फिर मैं इसे मैदे का घोल लगाकर बंद कर देती हूँ कुछ इस तरीके से। और एक्स्ट्रा बचा मैदा जो होता है उसे निकाल लेती हूँ। और ये दूसरी डिज़ाइन तैयार है, ये देखिए फ्रेंड्स। तीसरी डिज़ाइन के लिए मैंने दो लोइयों से दो सर्कल बेल लिया है। जो फर्स्ट सर्कल है मैं उसमें कट लगा दूंगी, पूरे सर्कल में मैं कट लगा देती हूँ कुछ इस तरीके से। पूरे सर्कल को कट करना है, सिर्फ किनारों को छोड़ के, किनारों को हमें कट नहीं करना है। और पूरे सर्कल के किनारों पर मैंने मैदे की घोल लगाई है ताकि दूसरा सर्कल इसके ऊपर अच्छी तरीके से चपक जाए और ये निकले ना जब फ्राई हो तो। और अच्छी तरीके से सर्कल के किनारों से किनारों को चपका देना है कुछ इस तरीके से। और उसे हल्का हल्का प्रेस भी करना है ताकि अच्छी तरीके से चपक जाए। ये देखिए फ्रेंड्स, ये डिज़ाइन मैंने कट की थी। अब इसे मैं Gujiya बनाने वाली मशीन पर रख दूंगी, आराम से रखूंगी कि ये डिज़ाइन अंदर से मुड़े ना। और फिर मैं इस पे स्टफिंग को रखूंगी दो चम्मच मैंने स्टफिंग लिया है और इसे बीचों बीच रख दूँगी और फिर स्टफिंग को मैं अच्छी तरीके से समेट लूँगी चारों तरफ से कि जब मैं मैदे का घोल लगाऊँ तो मैदे के घोल में ये ना चपके। और चारों तरफ मैं मैदे का घोल लगा दूँगी इसे बंद करने के लिए और फिर मैं इसे इस तरीके से बंद कर दूँगी अच्छी तरीके से प्रेस करके, ताकि ये Gujiya खोलने पर Gujiya बीच से फटे ना। और एक्स्ट्रा मैदे को मैंने कट कर लिया है और इसे अच्छी तरह से मैं दबा लेती हूँ। फिर मैं इसे ओपन करती हूँ। ये देखिए, ये तीसरा डिज़ाइन भी मेरा तैयार है। कुछ इस तरीके से ये डिज़ाइन बनता है। डिज़ाइन समझ में नहीं आ रही है रोशनी की वजह से। आधी Gujiya मैंने बना लिया है और आधी अभी बाकी है। Gujiya बनाते समय हमें ये प्रॉब्लम ज़रूर आती है कि Gujiya हमारी बीच से खुल जाती है और हम कुछ नहीं कर पाते हैं सिवाय Gujiya खोलने के और दूसरा बनाने के। इसके लिए फ्रेंड्स मैंने छोटी सी लोई ली है मैदे की और उसे मैंने एक बत्ती नुमा कर लिया है और ये Gujiya के बीच में रख के मैं इसे दोबारा प्रेस कर दे रही हूँ। और ये देखिए फ्रेंड्स, वो प्रॉब्लम ख़त्म हो गई। यहाँ देखिए Gujiya हमारी कहीं से नहीं फटी है, ये देख लीजिए। और जो एक्स्ट्रा मैदा होगा उसे हम चक्कू की सहायता से कट कर लेंगे और Gujiya हमें दोबारा नहीं बनाना पड़ेगा, वही Gujiya हमारा अच्छी तरीके से पैक हो गया। देखिए Gujiya बनाते समय काफ़ी टाइम हो गया था, रात के नौ बज गए थे। मैं साढ़े चार से बैठी थी और बनते बनते Gujiya साढ़े नौ हो गई। तो मैंने सोचा कि मैं खाना भी बना लेती हूँ और दूसरी तरफ Gujiya भी मैं फ्राई कर लूँगी। कुकर में तेल गर्म हो गया, फिर मैंने उसमें जीरा ऐड किया। जीरा भुन जाने के बाद मैंने प्याज डाल के उसे भुनने के लिए छोड़ दिया। दूसरे तरफ मैंने Gujiya को फ्राई करना शुरू कर दिया था। Gujiya बहुत जल्दी फ्राई हो जाते हैं, इन्हें फ्राई करने में बिल्कुल टाइम नहीं लगता है और मैं इसे हाई फ्लेम पे ही फ्राई करती हूँ। दूसरी तरफ मैंने तहरी के लिए चावल को भी वाश कर लिया और ये देखिए फ्रेंड्स, Gujiya मेरी एक साइड से लाल हो गई है। मैं इसे पलट रही हूँ। सारी Gujiya को मैं सावधानी से पलट लूँगी। मैंने इस डिज़ाइन की Gujiya पहली बार बनाई थी। ये देखने में काफ़ी खूबसूरत लग रही थी। इसके डिज़ाइन भी काफ़ी उभर के आ रहे थे और बच्चे ने भी देखा तो कुछ नया था तो बोले कि मम्मा मैं सबसे पहले यही Gujiya खाऊंगा। प्याज रेड हो गया था, अब मैंने इसमें टमाटर डाल दिया और टमाटर को मैं भूनूंगी, तब तक भूनूंगी जब तक टमाटर सॉफ्ट ना हो जाए। और मैंने इसमें हल्दी पाउडर, गरम मसाला और स्वाद के अनुसार नमक डाला है और इसे भी मैं अच्छी तरीके से चला के गलने तक मैं इसे पकाऊंगी। फिर मैंने इसमें आलू ऐड कर दिया है और दूसरी तरफ मैं Gujiya को फ्राई कर रही हूँ। मैं जल्दी जल्दी अपना काम निपटा रही थी क्योंकि काफ़ी रात हो गई थी और बच्चे भी थे भूखे, इसलिए मैं जल्दी जल्दी तहरी भी बना रही थी और Gujiya को फ्राई भी कर रही थी और ये आलू हमारे कुछ सॉफ्ट हो गए थे। मैंने इसमें चावल ऐड करके उसे एक दो मिनट ही भुना, फिर मैंने इसमें पानी डाल के सीटी लगा दिया और और फिर मेरी तहरी तैयार हो गई और Gujiya को भी मैंने फ्राई कर लिया था। अब मैं खुरमे की तैयारी कर रही हूँ, खुरमे की रोटी को बेल रही हूँ और इसे कट कर रही हूँ। अच्छा भी बड़े ध्यान से देख रही है, वो सो नहीं रही थी और साढ़े दस बज गए थे। मैं बोल रही थी कि जाओ छवि, तुम अब तहरी खा लो और सो जाओ। वो बोल रही थी, मम्मा आप जब तक काम करेंगी मैं तब तक जगूँगी और मुझे भी देखना है कि कैसे आप कर रही हैं। वो एक अलग से चकला बेलन लेके उस पर रोटी बेले जा रही थी और उसे फिर ख़राब हो जा रहा था, उसको फिर छोड़ दे रही थी, फिर दूसरा लोई ले रही थी, उसे बेल रही थी, लेकिन कोशिश कर रही थी और साथ में बोल रही थी कि मम्मा आपके जैसा मेरा क्यों नहीं बन रहा है। मैंने बोला जब तुम बड़ी हो जाओगी तो मेरे जैसा ही बनाओगी। और मैंने देखी फ्रेंड्स, सारे खुरमे को मैंने काट लिया है और कुछ मैं उसे अलग कर रही हूँ। फ्रेंड्स, मेरा वीडियो अगर अच्छा लगे तो इसे लाइक कर दीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन का बटन दबाना मत भूलिएगा, जिससे कि मेरे नोटिफिकेशन वीडियो के आप तक पहुँचते रहें। फ्रेंड्स, मैंने खुरमे को फ्राई करना शुरू कर दिया है और ये देखिए फ्रेंड्स, ये मेरा तीन तरीके का Gujiya फ्राई होने के बाद कैसा दिख रहा है। ये कुछ समझ में नहीं आ रहा था, उतना खिल के नहीं बना था, लेकिन दिखने में वीडियो में नहीं अच्छा आ रहा था, पर सामने से देखने पे अच्छा लग रहा था। मैंने खुरमे को ज़्यादा फ्राई नहीं किया है क्योंकि ये ज़्यादा फ्राई नहीं होता है, ये हल्का गोल्डन ही होता है। और दूसरी तरफ मैं चाशनी तैयार कर रही थी एक तार की। मैंने चाशनी का वीडियो डाला है फ्रेंड्स, आप उसे देख लीजिएगा। गणेश चौथ पे मैंने गुड़ की चाशनी बनाई है, मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। ये देखिए फ्रेंड्स, मेरे खुरमे तैयार हो गए हैं। अब मैं बाकी के फ्राई कर लूँगी और सारे खुरमे फ्राई होने के बाद मैं चाशनी मेरी बन गई तो मैंने चाशनी में उसे ऐड कर दिया और उसे चलाती रही लगातार गैस बंद करके।
खुरमे को तब तक चलाना है जब तक वो चीनी के फॉर्म में ना आ जाए। इसे हमें तब तक चलाते ही रहना है लगातार।
फ्रेंड्स, ये सब करते करते रात के साढ़े ग्यारह बज गए थे। बच्चे खाना खाकर सो गए थे। मैं अकेली ये सब कर रही थी। हस्बैंड घर पे नहीं आए थे और आ ही रहे थे, रास्ते में ही थे वो, इसलिए मैं उनका इंतज़ार ही कर रही थी कि वो आ जाएंगे तो हम साथ ही खाना खाएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, खुरमा सूख गया। ये जो चाशनी थी वो चीनी में कन्वर्ट हो गई है। खुरमा तैयार हो गया। अब मैं ब्लॉग को यहीं समाप्त करती हूँ। Thanks for watching my video.